आज के दिन पर मार्केट में कैसे बिहेब हुआ और कैसे हम ट्रेड की इसारे के सारे चीज़ों के उपर डिसकस कर लेते तो जैसे अब देख सकते मेरे सामने अभी यहां पर टेलिग्रम ओपन है तो यहां पर एक्चुली फास आफ जो हम लोगों ने ट्रेड किया था फास पर फ़ल जो पहला ट्रेड था थोड़ा सा मैं यहां पर जो लिया था एक सेटप था जो ट्राप करने की वाला सेटप था जो इस एरिया के आसपस मैंने एक सेल का पॉजिशन लिया था लेकिन वहाँ पर प्रॉफिट भी आया था ठीक है आप देख सकते हैं वान इस्टु वान भुग भी यहाँ पर लेकिन क्या था मैं अगर अपना प्नल के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर भी देख सकते हैं ज्यादा कुछ प्रॉफिट तो नहीं हुआ लेकिन लॉस भी नहीं हुआ ओके तो अल्ली एंड बहुत बड़े क्वांटिटी रहता है करीवन 100-500 क्वांटिटी रहता है फिर भी उतना ही लॉस है तो बात करते क्यों अभी यहाँ से मेरे को 700 के करीब प्रॉफिट आ रहा तो उसके बाद यहाँ पर देखा जाए तो मार्केट एक प्रॉफरली बेस बिल्ड करता है इस जगह के आसपास है यहाँ पर ब्रेक आउट देता है अगर मैं ब्रेक आउट के बार में बात करूँ तो इस जगह पर मैं थोड़ा सा डाउट हो रहा था जाए साथ गूम के नीचे आजाएगा तो इस बाली केंडल पर मैंने इस केंडल पर मैंने लेनी की प्लाइन कर रहा था लेकिन यहर केंडल इतना बड़ा बन गया यहर 85-90 पॉइंट के आसपास के पास रिक्स आ गया तो इसी रिक्स पर मतलब पॉसिबल नहीं है ठीक है इस रिक्स पर आप ए जिसे मैं या फर उतना छोटा लॉस पी कॉस्ट कॉस्ट जो एक्जीड हुआ था उतना छोटा लॉस पी आप देख सकते क्योंकि आपके पास अगर कैपिटल को तो हाई यार लॉस कर लिया लेकिन आपका ट्रेड कहां पर करना चाहिए और कहां पर नहीं करना चाहिए तो नो प्रॉब्लम है यार ट्रेड नहीं मिला छुट गया चला गया मेरे को रिक्स ज़दा आ रहा था मैंने नहीं रिया क्योंकि आप एक चीज समझने की कोसिस करो क्या है न अभी देखो बैंग निफ्टी के केस पे अगर आप बड़े रिक्स पे काम करोगे तो आपका कैपिटल जब तक बहुत बड़ा बिल्ड़ अप नहीं हो जाता तब तक क्या होगा आप थोड़ा बहुत प्रॉफिट भी कमाओगे तो इसके बाद आपका लॉस हो जाएगा तो इसलिए अगर आपके पास जब तक बहुत बड़े प्रॉफिट गेन नहीं हो रहा है तब तक आपको इतने बड़े-बड़े रिक्स पे ट्रेड को एवएट करना चाहिए ठीक है तो रिक्स छोटा होगा तो ही आप नहीं तो फिर चोड़ो तो उसके बाद यहां पर हम लोगों ने फिर दूसरा एक ट्रेड का प्लाण किया इस जगह के आसपास यहां पर देख सकते हैं आप वाल्यूम एनावली मिलता है बैंग निप्टी पे आप यहां पर वाल्यूम को देखेंगे तो इस बाली ग्रिन क केंडल का जो वाल्यूम है इस केंडल से जादा वाल्यूम इसके बाजू वाला केंडल पर आ जाता है ठीक है इस जगह के आसपास आप वाल्यूम एनावली देख सकते है लेकिन वह उसके बाद एक अननेसेसरी वाल्यूम स्पाइक दिखने के लिए मिला अननेसेसरी वाल्य मिला के हर एक जगा पे मैंने 1-20 बूक किया जो भी ट्रेड का प्लाइन बनाया था तो वहां से 1-20 बूक किया एंड इसके बाद देखो आप 1-21 बूकिंग के बाद फिर घुम के जाके ओमरा ट्रेलिंग एसल को हिट करते हैं उसके बाद देखो फिर आया लेकिन यह टाइम क्या हो गया था अल्डेडी 2-3-3 वाज लेकिन यहां से देखोगे यह कुछ भी मूब नहीं हुआ मार्केट में कुछ भी आप्सान पे कुछ भी नहीं हुआ था अप्सान उधर ही बैठा हुआ एक दाओ उसी जगा पे बैठा हुआ आप अगर उप्सान चार्ट देखोगे तो तो अभी निफ्टी के बारे में बात कर रहेंगे रेकिन काल के बारे में बात कर लेते हैं अभी निफ्टी पे क्या बेहिवियर हो सकता है आवारली पे क्या स्ट्रक्चर बन रहा है और कहां पे जाके हम लोगों को next trade plan हो सकता है ठीक है तो अभी थोड़ा picture को clear कर लेते हैं यहां से अभी यह picture जैसा दिख रहा है क्या है ना अभी दो zone मिल गया ठीक है bank nifty एक आपने आप एक अच्छा खासा range के अंदर इसने लंबा एक range बना दिया ठीक है तो अभी इस range के अंदर bank nifty बैठा हुआ है अभी इसके उपर इहां पर फाक है previous day का high low को बंद कर देते ठीक है अभी यहां से सारे के सरे drawings मैंने clear कर लिया अभी वान आउर पर क्या दिख रहा है वान आउर पर यह वाला एक range जिस range के अंदर market इहां पर next क्या trade plan वाँ पर इस पर अगर इस सी area के असपर कल भी open होता है ज उसके बाद इस area को open break करता है एक अच्छी कंसी green WRC के साद़ ब्रेक करता है तो उस case पे हमें जो पहला target देखने के लिए मिलेगा यह वाला area पूरा के पूरा space खाली पड़ा हुआ है ठीक है यह वाला area तक हम लोगों को इस area तक हमारा पहला target देखने के लिए मिल जाएगा अभी अगर इस area के आसपस market निकालता है फिर भी यहां से अगर market उपर जा नहीं पा रहा है ठीक है चोटे चोटे candle वाना रहा है घूमते हुए आके उसका प्रिवियस डे का high यहां पर बन गया अभी high को जिस candle ने break किया था अगर ऐसा कोई green candle ने उसको break किया और उसके बाद उस green candle का low अगर break होता है तो यहां से हमें एक trap setup एक्टिव बन सकता है और नीचे की तरफ हमें move दे सकता है ठीक है यह हो गया हमारा दूसरा plan अभी अगर काल के दिन पर market gap up open होता है like that बहुत जदा gap up हो गया 100-200 point gap up हो गया तो उस case पर मैं बोलूंगा यहां पर थोड़ा सा base building होने दो और उसके बाद अगर उसी base के भी हिसाब से जिस side पे ब्रेक करे उस side पर trade का plan बना सकते हो ठीक है इस base के हिसाब से लेकिन आपको कुछ भी analysis करना है और प्रॉपर और प्रॉपर आपको hackernachy candle stick पर ही करना है ठीक है आप hackernachy पर करोगे तो क्या होगा आपका जो market का noise है न वो eliminate हो जाएगा ठीक है तो अभी काल के दिन पर अगर market इसी zone पर open होता है और उपर में किसी को trap ना करे और नीचे ही सिधा move देना चालो करे तो इस case पर हम लोगों को यहाँ पर space दिगरा है इस level तक ठीक है तो अगर space दिगरा है तो यहाँ पर भी हम लोगों को trade बन सकता है अगर इस बाली level जो 44,322 को break करता है ठीक है 44,322 के break करके अगर नीचे आता है तो इस level तक हमें एक movement फिर से मिल सकता है तो अभी यहाँ से फिर से पूरा एकदम कचरा हो गया drawing को clear कर लेते हैं यहाँ से अगर market काल के दिन पर gap down open हो जाता है तो gap down के case में हमें क्य gap down open हो जाता है बहुत बड़ा कुछ इस area के आसपास gap down open हो गया तो यहार इस जगा पे आब लोग buying का planning करो ठीक है यहाँ पर market एक बेस बाना के फिर अगर उपर की तरफ ब्रेक करता है तो यहाँ से आप बाइग का एक plan मना सकते हो यहाँ से नीचे आएगा तो थोड़ा सा chaosence maintain करना already यहाँ से बहुत अच्छा उपर जा चुका है तो यहाँ से trap करके भी उपर की तरफ बन सकता है market ठीक है hope you understand कैसे trade करना चले इस area के असपास अगर open होके नीचे जा नहीं पता है आर उसके बाद जिस candle ने previous day का low को break करेगा और उस candle को फिर से अगर trap कर देता है ऐसे green candle बना के जिस candle ने ऐसा break किया नीचे की तरफ उस candle का high को ऐसे break कर दिया उपर की तरफ ठीक है तो यहाँ से भी फिर एक trap setup बन जाएगा जो seller lock trap हो जाएगा और market को फिर एक उपर की तरफ लेके जाना चालू कर देगा ठीक है समझ में आया bank nifty का plan क्या क्या बनना चाहिए अ निफ्ती पे आज क्या क्या ट्रेड मिला निफ्ती तो आज बहुत ही मतलब बुलिस था क्योंकि उसके पीछे जो था हमारा जो cnx जो it वाली सेक्टर था it का सेक्टर बहुत अच्छा खासा आज मूव किया जिसके वज़े से निफ्ती में भी एक बुलिसनेस देगने के ल तो निफ्ती पे इहां पर देख लेते हैं निफ्ती इहां पर रिक्स कितना दिया था only and only 17 points का रिक्स था निफ्ती में भी अच्छा खासा स देखने के लिए इल्ए कितने के पौइंट था 72 71 पौइंट का यहाँ पर रिटर्न देखने के लिए निप्टी के के सबी अभी निप्टी के कर दिन पर क्या बन सकता है खोड़ा सा चेक कर लेते. अभी मैं यहां से वान आवर स्टक्चर पे चला गया और वान आवर स्टक्चर पे यहां पर देख सकते मार्केट ने जो अपना पिछला बाला लेवेल वाना था उस लेवेल के आसपस मार्केट नियार आवाउट आ चुका है तो अभी काल के दिन पर अगर निफ्टी आये ठीक है इस एरिया के आसपास तो हमें एक लेवेल दिक रहा है तो यहाँ पर क्या है थोड़ा सा Conjestrid ужone भी क्या दिक रहाए अभी स immortal जोन है प्र एब बहना से होगा बेस्ट बेस्ट आएगा इस एरिया के उपर ठीक है इस एरिया के उपर आगा अगर निप्टी आ जाता है तो यहां से बहुत अच्छा खासा लंबा स्पेस आपको दिखने के लिए मिल रहा है जो आपको कमसे को निप्टी को यहां तक फिर all time high के आसपास लेके जा सकता है लेकिन इत इते हुए आके जिस केंडल ने उसका high को break किया था उसका low अगर break कर देता है market तो यहां से हम लोग को एक downside का trap setup calls जिन लोगोंने buy किया था C side का trade जो लोग ले लिये थे उन लोगों को trap करते हुए market एक नीचे की तरफ move दे सकता है यह हो गया हमारा एक number plan अभी काल के दिन प जाता है तो अभी अगर market काल के दिन पर purely इस area के आसपास open होके नीचे की तरह आता है तो guys यहां पर थोड़ा सा questions follow कीजिए क्योंकि इस से bull market ठीक है तो bull market पे भी थोड़ा बहुत ऐसा है नीचे आ जाना मतलब यह सारे के सारे चीज़ के उपर properly धैन रखना बहुत जोरूर जाता है इस area के आसपास gap down open हो जाता है तो इस area के आसपास अगर gap down open होता है डिसके बाद नीचे ओ लोग आना नहीं पता है लेकिन गुमते हुए उसने जिस candle ने उसका previous day का low को break किया था अगर इस candle ने break किया अगर गुमते हुए उस candle का high को अगर ऐसे break कर देता है तो हमारा जो एक execution का logic होना चाहिए कैसे हम logic को execute करेंगो सारे के सारे चीज़ I hope आप लोगों को understand हो गया पर only and only 1.5 रुपया का रिक्स था ठीक है 1.5 रुपया का रिक्स था और और ओ कितना दिया हम लोगो को यहाँ पर return near to 9 पॉइंट का return देगने के लिए मिला ठीक है तो यहाँ पर one is to one जैसे देगने के लिए मिला इस जाए के असपास एसे लीड हो गया trailing एसे लीड हो गया ओके इस जाए के असपास जैसे एक रुपया का SL था लेकिन यहाँ पर return देगने के लिए मिला near to हम लोगो को पिक्चर पर नहीं दिग रहा है यहाँ पर near to क्या दिखा जाए अगर 62 है 62 ते 74 मतलब 12 से 13 पॉइंट का return हम लोगो को देगने के लिए मिला जिंदाल स्टील रि return प्रोपर दिखेगा आप प्रोपर return बना पाओगे ओके तो फड़ा फट जोईन हो जाओ लिंक आपको description box पे मिल जाएगा so thank you for watching this video and keep trading keep learning and keep following your risk management thank you and bye bye